राजिस्तान विधानसभा चुनाफ में कॉंग्रेस और सत्तारुन बीजेपी के बीच इस बार कड़ा मुकाबला माना जा रहा है लेकिन कौन किसे पटकनी देने के लिए मैदान में उतारेगा ये अब तक साफ नहीं था मगर काफी मन्थन के बाद अब बीजेपी ने अपने पत्ते खोल दिये है पार्टी ने 200 सीटों में से 131 उम्मीदवारों की सूची जारी की है जिसमें कुछ पुराने नेताओं पर दाव लगाया है तो कुछ नए नेताओं को भी पार्टी ने किसमत आजमाने का मौका दिया है इसके साथ ही टिकट बटवारे में परिवारवात की चलग भी नज़र आई है राजस्थान बीजेबी में टिकट बटवारे को लेकर पिछले काफी दिनों से माथा बच्ची चल रही थी जहां सियम वसुंद्रा राजे अपने करीबियों को टिकट दिलवाने की चाहा में थी तो वहीं अमिच शहा अपनी चला रही थे इस तक्रार की बीश प्रत्याशियों को लेकर सहमती बंती नज़र नहीं आ रही थी लेकिन मेराथन मैठा के बाद आखिरकार पार्टी ने 111 सुमी द्वारों की अपनी पहली सूची जारी करती इस सूची के अनुसार सत्ता में बने रहने की कोशिशों में जुटी पार्टी ने अपने पुराने नेताओं पर ही भरोसा जटाया और कई जगा नेताओं के रिष्टदारों को टिकट दिया गया कहा जा रहा था कि पार्टी हार के डर से पुराने विधायकों कर टिकट काट कर नई चहरों पर दाव लगाईगी, लेकिन सुची के मुताबिक कम लोगों के टिकट काटे गए हैं, महस दो मंत्रियों समय तेज विधायकों के टिकट कटे हैं, बीज़पी जानती है कि टिकट कटने से पार्टी में वगावती सुर और बुलंध होंगे। इसलिए नारास नेताओं के रिष्टेदारों और बेटों को टिकट दे कर खुश करने की कोशिश की गई। हिंदुत्व का एजंडा भी नजर आ रहा है। राजस्तान में बीज़पी हमेशा से 4-5 मुसलिम चेहरों को जुनावी मैदान में उतारती रही है। लेकिन इस बार 131 मीद्वारों की सुची में एक भी मुसलिम नाम नहीं है। ऐसे में कायास लगाए जा रही है कि इस बार विधान सभा जुनाव में बीज़पी हिंदुत्व का कार्ट खेलेगी। आपको बताते कि विधान सभा में कुल 200 सीटों के लिए 7 दिसंबर को मतदान होगा जिसके लिए आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। बीज़पी में जिन नेताओं को टिकर दिया गय है वो आज नामांकन दाखिल कर देंगे। लेकिन कॉंग्रिस के लिस्ट अब भी जारी नहीं हुई है। ऐसे में अब देखना होगा कि कॉंग्रिस के लिस्ट में कौन सी छरक देखाई देती है। हमारे चैनल से जुरे रहने के लिए यूटूब पर टाइप करें डीबी लाइव। सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बिल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहें डीबी लाइव। क्योंकि यहां हैं खबरें लगात हमारा ना भूलें ना भूलें डीबी लाइव।